दोस्तों मैं अभी रवनेगी आप सब का स्वागत करता हूँ बाइजूज एक्जाम प्रेप सिविल मेकैनिकल यूटूब चैनल पर दोस्तों कम्पिटिशन एक्जाम को क्रैक करने के लिए अपने मार्क्स को अप्टिमाइज करने के लिए अपनी मेहनत, हार्ड वर्क, अपने परफॉर्मेंस का मैक्सिमम आउट पुट लेने के लिए या सीधे शब्दों में कहें तो बुल्स आई को हिट करने के लिए कॉंसेप्ट बहुत जरूरी है, इनफेक्ट सबसे जरूरी है लेकिन अक्सर एक बच्चे गलती करते हैं कि विदिन दा बॉन्डरी ऑफ दा सिलेबस में रहकर अपने एक्जाम की त्यारी नहीं करते हैं आपको उस बॉन्डरी में ही खेलना है, अगर आप उस बॉन्डरी ऑफ सिलेबस के अंदर खेलेंगे इसका मतलब हर एक शॉट अप उसी बॉल को मारेंगे जो बॉल एक्जाम में भी आ सकती है जो कोश्चन एक्जाम में भी आ सकता है मैं कभी भी टेक्सबुक के खिलाफ नहीं हूँ लेकिन जब भी मैं पिछले 10 या 11 सालों से बच्चों को पढ़ाता हूँ तो हमेशा एक कहता हूँ कि बुक खराब नहीं है लेकिन बुक का कौनसा टॉपिक एक्जाम के रेलिवेंट नहीं है या कौनसा टॉपिक एक्जाम के रेलिवेंट है या कौनसा टॉपिक से मैक्सिम टाइम्स कोशन पूछे जाते है ये पता होना बहुत ही ज़री है दो बच्चे जिनका concept same है लेकिन ये concept का depth same है जब वो exam देने जाते हैं तो कभी-कभी उनका result drastically different होता है थोड़ा बहुत different तो होगा उसका reason हो सकता है कि उन्होंने अपने boundaries or the syllabus में रहे के ज़्यादा focus नहीं किया इस particular session में दोस्तों मैं आपको civil engineering के complete syllabus हर एक subject जाए वो strength हो, materials हो, geotech हो, RCC हो, steel हो उन सब का weightage, important areas और gate का official syllabus बताऊंगा जैसा कि अभी 2024 में जो exam conductor तरने वाला है ISC उसका official portal नहीं खुला है और moreover syllabus अक्सर अगले आईटी बॉम्बे ने 2021 में syllabus चेंज किया था लेकिन अक्सर जब भी syllabus होता है तो आने वाले कई साल तक कोई बहुत जादा changes नहीं होते तो कुछ changes होंगे भी तभी आपको इस channel के मादिम से बता दिया जाएगा लेकिन अगर हम उसी site पे वापर जाएं जो अभी हमापस latest official site है और उसके civil engineering syllabus को हम देखें तो इस syllabus को detail में देखते हैं यह session आपके लिए effective हो पाएगा अगर आप इसको गहराई समझे मैं क्या कहना चाहता हूं 13 marks का आपके पास इंजरिंग mathematics आता है ओके इसके बाद अगर मैं इंजरिंग mathematics के official syllabus आपको बताऊं तो आपके पास जो official syllabus है 13 marks का यह आपके पास linear algebra, calculus, differential equation, partial differential equation, probability and statics और numerical methods है अब इसमें और detail में आपको मैं बताऊं कि आपके पास 13 marks में से जहां से maximum questions आ सकते हैं वो topic आपके पास probability और आपके पास matrix वाला linear algebra में matrix के आपके पास maximum question आते हैं आइगन values आइगन वेक्टर और probability मतलब 13 marks में से आप मान के चलिए कि अगर कोई बहुत बड़ा चमतकार नहीं हो जाता है कोई बहुत बड़ा उलेट फेर नहीं हो जाता है तो 6 या 7 marks आपके पास matrix और probability से रहेंगे अब जो यह बीच वाला पार्ट है calculus या differential equation या partial differential equations इसमें से आप एक या दो marks expect कर सकते हैं आपके पास limit continuity differentiability mean value serum local maxima local minima tailor series यह सब questions हैं लेकिन अगर मैं बात करूँ के लिए paper होता है वो easy होता है और यह बात लागू थी up to 2022 2022 तक अगर हम अलग-अलग branches से engineering mathematics का paper compare करें तो हमेशा ऐसा देखा जाता था कि civil engineering का paper सबसे easy होता है mathematics का लेकिन 2023 में इस साल drastically paper different हो गया था और mathematics का paper काफी tough आया और जो बहुत सारे कारण थे और में से एक कारण यह भी था कि आपके बास cut-off कम चले गई और कम नंबर पर भी बच्चों की अथी रहें काने लग गई अगले साल क्या आएगा बहुत सारे लोग आपको बता देंगे लेकिन बाइजूस के platform पे ऐसे विधावट एडी foundation बिना सरपयर के कोई भी prediction निकीजासिती हो सकते है और मुश्किल आजाए हो सकता है और easy आजाए हो सकता आफरेज लेवल का जाए पेपर कोई भी बना सकता है अलग अलग आई तीस के प्रोफेसर पेपर बनाते वह कंडेक्ट करता है बस अग्जाम तो आपके पास इंपोर्टेंट आपको बता हूं तो मैट्रिक्स और आपके पास प्रॉबेल्टी यह कोशन है नुमेरिकल मेथड से एक कोशन आपके पास से कोशन आता है लेकिन से कोश्चन जब भी आता है तो इजी ही कोशन आता है तो मैं इसके बाद 13 मार्क के बाद हमागे आपके पास चलते हैं स्ट्रक्चल इंग पर तो structural engineering के अगर मैं आपके पास weightage बताऊं तो आपके पास लगभग लगभग 4 to 6 marks का structural engineering आ जाता है engineering services में structure एक भाउत बड़े amount में आता है लेकिन gate में आपके पास 4-6 marks का आएगा और structural engineering में अभी इस्ट्रेलनेसिस की बात करो मेजरली चांस है कि यहां से ESC में कोशन आए gate में वहां पर इतना बड़ा कोशन आपके पास नहीं देगा engineering mechanics आपके पास 2-3 marks का आपके पास आएगा हो सकता है एक marks का भी आए और आपके पास engineering mechanics का में अगर मैं पर्टिक्लरली गेट में कहूं तो फ्री वाइब्रेशन या अंडैप्ट फोर्स से कोशन आ सकता है पर ठीक है जाल चांस है कि आपके पास वह equilibrium या free body diagram या अन्य किसी पार्ट से कोशन देदे ठीक है तो यह engineering mechanics का आपके पास है structure analysis का है structure analysis की मैं बात करूं तो मैंने आपको पहली बोला four to six marks ठीक है engineering mechanics आपके पास one two three marks और solid mechanics वाला पार्ट जिसको हम strength of materials के नाम से भी जानते हैं वहां से आपके पास four to six marks में इसका strength of materials का weightage पिछली तीन-चार साल में कम हो गया है अब सुनना ध्यान से आप strength highlight भी चलेगा क्या solid mechanics में strength of material में चाहिए four to six marks का ही है लेकिन उस बात की उस subject के importance आप उसके marks से नहीं लगा जाए सकते क्योंग structure पूरा सोम का ही application पार्ट है RCC steel in fact soil के shear strength chapter में भी solid mechanics यूज होगा तो solid mechanics मतलब भाई वो civil engineering का basic है वहां से ही आपके मतलब civil engineering की चाह भी है वह civil engineering की physics है strength mechanics तो वह चाहिए zero marks का भी हो तब भी वह one of the most important subjects है strength of materials में solid mechanics में जो four to six marks का आता है वहां पर पिछले तीन या चार साल से कोई भी साल ऐसा नहीं हुआ है जहां पर आपके पास transformation of stress का question नहीं हो जहां पर आपके पास transformation of stress का question नहीं हो ऐसा कोई भी साल नहीं हुआ ठीक है offline में जब हम थे 2019 से पहले तो इतना analysis exam का नहीं होता था online समय में इतना analysis होने लग गया तो हर एक कोशन अब तो पता रहता है कि transformation stress का हर साल आ रहा है every year every set में कोशन है चाहिए वह more circle का हो चाहिए वह analytical methods पर भी हो हर साल कोशन आपके पास आ रहा है SFD BMD अगेन इंपोर्टन टॉपिक है लेकिन इसके डारेक्ट ली कोशन पिछले दो या तीन सालों में नहीं आया है इसके बाद यहthin cylinder का भी कोशन आने लग लग गया है आपके पास कोशन आने लग गया है combined stress डारेक्ट stress पे कोशन आ सकता है ठीक है इसके बाद column पर तेंसाल से कोशन नहीं आया लेकिन इसका अम अन्य सास्के़ यह लुक्त आं पढ़ेंगे आप यह नहीं समझ पाएंगे यह नहीं जान पाएंगे कि कोशन कहां तक पूझेगा भाई शेयर सेंटर लिखके दे दिया अब शेयर सेंटर निकालने के लिए आजाएगा क्या यह शेयर सेंटर उन्हीं का आएगा जो कुछ रेगुलर बॉडीज होती है जहां पर दो एक्स इसका है, इसका करेगा यह हो दो करेगा यहां करेगा यहां करेगा वो डिस्टंस क्या है चलो यह भी स्टेंडर भचली आज कहां पर वो कहां तक शेयर सेंटर में पूख सकутा है इसका हमें अनुमान सिर्फ सिलिबस देखके नहीं लगा जा सकता है तो पीछले एर के कोशन देखके हम अनुमान लगाते हैं कि शियर सेंटर से बहुत डारेट कोशन नहीं पूछेगा तो जारेक थम रूल्स पे कोशन पूछ लेगा यह कुछ रेगुलर बॉडी इसके पू यह सब कुछ है इसके बाद आगे चलते हैं सी पीएम पार्ट पर आपके पास कोशन हो सकता है जीरो मार्क्स का है हो सकता है और यहां पर मैक्सिम चांस है 90% की कोशन पूछ से आएगा पर यह से फ्लोट का कोशन आ जाएगा बहुत रहली है कि इसके लावा कोई नेटवर् कोशन आएगा टाइप आफ कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्स प्लानिंग आपके पास यहां से कोशन गेट में आए बहुत ही कम चांस है और मैं अगर मट्रियल्स की बात करूं तो मट्रियल्स से भी कोशन हो जाज स्याधा एक कोशन कोई सिमेंट या ब्रिक होगेरा पर आ सकता है ठीक है आर सीसी की बात करूं तो वर्किंग स्ट्रेस ओल्डो लिखा है लेकिन लिमिट स्टेट पर ही अमूमन कोशन पूछे रहे हैं पिछले कुछ सालों में और आर सीसी के गर मैं बात करूं तो यहां पर आपके पास 4-7 मार्क्स का आ सकता है जहां पर जिन मेंसे आप आपके पास एक यह दो कोशन स्पेशली वन मासका कोशन आयस कोड रिकमेंडेशन मिनियम ग्रेड ऑफ कंक्रेट इन सी वाटर यह ऐसे कुछ रिकमेंडेशन पर आपके पास कोशन आ सकता है तो आपके पास यह जो नूट्रल एक्सेस कैलकुलेट दा एक्टल डिप्त और न आपके पास इन तीन टॉपिक में से आए वापस से मैं बोल देता हूं बीम का मुमेंट ऑप रिस्टेंस जो निकालते हैं लसम मेथट से ठीक है शियर इंफोर्श्मेंट वर्टिकल से बेंट बास इंकलाइन बास या प्री स्ट्रस से तो आर्सी से आपके पास 4-7 मांक्स क बहुत बड़ा सब्जेक्ट इंजिनिंग सर्विक्श के लिए बहुत इंपोर्टेंट सब्जेक्ट है लेकिन गेट के पर्टिकलर एक्जाम में जो स्टील स्ट्रस से कोशन आने के चांस हैं वह आपके पास मैक्सिम टू्याइट सकता है कि 3 कोशन भी कभी कभी आजाएं सबसे इंपॉर्टेंट है लेकिन 2013 से 2017 2018 तक आप या तो स्टील से दो कोशन आएगे या एक कोशन आएगा फिन चाहिए ये दो कोशन आएगा इसे बात करूं कि वह कौन से सब्जिक्ट है तो स्टील उन में से एक पर्टिक्लर एक चीज है जितना उस सब्जेट का वेटेर या जितना सब्जेट का लेंथ है उसके आप से एक्जाम में मांक्स करबाता है लेकिन एसी के लिए आगे पास टील एक बहुत ही इंपॉर्टन टॉपिक बन जाता है दोस्तों वीडियो इसको लाइक और शेयर करते रहना ताकि मैक्सिम बच्चों तक हम यह पूरी एनलेसिस पहुंचा पाएं इसके बाद आगे चलते हैं जियो टेक्निकल इंजिनियरिंग पर ठीक है जियो टेक्निकल इंजिनिरिंग सिवल इंजिनिरिंग का वन आफ दा हाइ आग्स टॉपिक नहीं है यह इस्ट ही है यह वन आफ दा हाइस नहीं है कौन से कलर लेते हैं आपके पास ही है हाइस्ट ही है लगभग 14 टू 16 मार्क्स का पूछा जाता है और इससे ज्जादा वेट इसका सब्जेक्ट पिछले कई सालों में कोई नहीं पूछा गया लेकिन हाँ gate के साब से officially यह है कि हम math 13 marks का पूचेंगे aptitude 15 marks का पूचेंगे aptitude और math के बाद civil engineering के सब्सक्राइब 72 marks का पूचेंगे लेकिन उस 70 देखो 100 marks में से आपके पास 15 हो गया aptitude का 13 हो गया आपके पास engineering mathematics का ठीक है यह aptitude का हो गया यह आपके बास math का हो गया और 72 आपके पास हो गया technical 72 आपके पास हो गया टेक्निकल अब 72 में गेट के साब से कोई भी ऑफिशल ऐसा भाई commitment नहीं है उसकी मर्जी वह 72 में से हो सकता है 20 marks का बिल्टिंग में पूचले वह 25 marks का स्टील पूचले पर अमूमन जो होता गाया है उसके इसाब से मैं आपको यह analysis बता रहा हूं जियो टेक्निकल इंजिनिरिंग में दो पाथ हैं स्वाइल मेकैनिक्स और फांडेशन इंजिनिरिंग गोपाल नंजन राओ आप बूक रैफर कर सकते हैं पर्टिक्लरी स्वाइल मेकैनिक्स के लिए डारेट कोशन वहां से पूछ जाते हैं इंजिनिंग सर्विस्स या बाकि स्टेट सर्विस में गेट में इसा कोई मतलब नहीं होता है कॉंसेट आता है तो आप उड़ाओगे कॉंसेट नहीं आता तो आप उड़ू जाओगे लेकिन हाँ बाकी एक्जाम में जहां पर डाटाबेस कोशन आते हैं तो वहां पर बहुत परक पड़ जाता है कि आर आपने कॉंसी बुक रैफर करी थी तो गोपाल नंजन रहूं के और सौाइल मेकनिक्स का अएगा और जो फाउंडेशन या स्वाईल एक्स्पोर्रेशन वाला पार्ट ऐ स्ट् majesty वहां से आप टू-टू-पॉर मांक परश कर सकतें तू-टू-फा dense, अब स्वाईल मेकनिक्स में भी थी फें शिस्टम और स्टूर इफेक्टिल स्ट्रेस व नहीं आए तब भी इस इंपॉर्टन है क्योंकि पूरे स्वाइल मेकनिक्स में थ्री फेस डाइग्राम जो आप परोसिटी यूनिट वेट पढ़ते हैं और इफेक्टिस पढ़ते हैं वह यूज होगा कंसॉल्डेशन में यूज होगा एफेक्टिव प्रेशन में यूज जहां पर आगर मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बोलू तो यह दोनों इंपॉर्टेंट हो गए साथ में आपके सीपेज सीपेश फोर्स कुइक्ट से कंडिशन से कॉशन आता है कॉमपेक्शन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है कंसॉल्डेशन और शीर स्टेंथ यह चांस है कि कोशन आपके पास तरजागी से आजाए ऑल्दो इस साल उसने घुमा दिया था भाई मेराउफ से भी पूछ लिया था इसलिए कट आफ कम गई है ठीक है तो इस बार मेराउफ से भी कोशन पूछा एक सैट में तो आपके पास शैलो फॉन्डेशन डीप इसके बाद water resource engineering पर चलते हैं यह gate को official से लिए बस है दोस्तों इसके बाद water resource engineering पर हम चले तो fluid mechanics और hydraulics अगें बहुत ही बड़े subject है hydraulics engineering services के लिए आपके पास बहुत important है gates यहां पर इतने questions नहीं आते हैं जातर आपके पास fluid mechanics से आते हैं जहां पर properties यह आपके पास laminar flow turbulent से भी इतना जाधा question नहीं आता है और boundary layer से भी इतना जाधा question नहीं आता है concept momentum equation यहां से आपके पास questions आ सकते हैं अच्छा fluid mechanics अगर हीट्रोलिक से open channel flow पार्ट बोलू ना तो energy depth relationship specific energy से maximum question आने के chances हैं ठीक है सर्जीज वाला topic जो OCF में है that is only in ESC सर्जीज वाला topic जो OCF में है that is only in ESC अभी gate के सलिपस में वो नहीं है और plural fluid mechanics अगर 8-9 marks का आता है तो इसमें 4-5 marks का fluid mechanics आएगा FM और 3-4 marks का आपके पास open channel flow आजाएगा और fluid mechanics पढ़ने में अगर आपको यह open channel flow पढ़ने में अगर आपको X समय लगता है तो fluid mechanics पढ़ने में आपको कम से कम 5X समय लगेगा तो पांच गुना समय पढ़ लगाके fluid mechanics से उतने ही कोशन आएगे 3-4 marks के जितने में आपके पास OCF से आ जाएगे सबसे अच्छा फ्यूचर था आज की डेट में है और कल की डेट में भी रहेगा एटलीस 2040 तक तो कितना प्राविटेशन हो जाए या इतना प्राविटेशन तो हो नहीं रहा है जितना आप लोगों को लग रहा है ठीक है तो एक और बात आपको दिनकों प्राविटेशन होगे तो इतना सब मेहनत करने का क्या फाइदा है मेरा खुद का ऐर्पोर्ट ऑट इंडिया में है और बहुत सरे स्टूडेंट्स अन्या प्राविटेशन होता है तो हमेशा उसके एंप्छन होता है कि आप गवर्मेंट के किसी और संस्था पर चल जाए अधीक है इडिजेशन अगें आपके पास तू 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 त्री मार्ट चोटा सब्जेक्ट है चोटा सब्जेक्ट है और चोटे से उसके मार्क्स भी है मतलब ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा-बड़क आपके बहुत कमाए और डेल्टा डूट्व से मैक्सिम कोशन आने के चा तो हीटलोजी में आपके पास सलेबस मैं बच्चों को ऐसा बताता हूं कि पूरे हीटलोची का जो सलेबस भजो यह यह वाई P is equal to जितनी बारिश होई precipitation यह तो जो इवेपरेट होगा यह तो जमीन के नीचे जाएगा यह यह जमीन के ऊपर भाएगा नेगलेटिंग लॉशेंज जितनी बारिष वी प्रेसिपिटेशन यहां तो इवेपरेट होगा रन आफ होगा अब मेरे पास ना जो आई और आ रहे है आई और आर में आपके पास आगया फाई इंडेक्स डेली इंडेक्स होटन सकर्व और अगया हाइडोग्राफ 95% कोशन यहां से आएका प्रेसिपटेशन से फैक्टरफेक्ट एवेपरेशन या प्रेसिपटेशन रेंगोज मेजर टों मिसिंग रेंवाल डाटा नमबर अपरेंगेज वहां से कोशन दस परसेंट है इन 90 परसेंट है गेत में इंजिनिंग सर्विसेंगैं सब्सक्रीशन आता है लेकिन पी इसे भी वहां पर डीसेंट नंबर कोशन आता है लेकिन आपको इंगान के बहुत हरानी होगी कि पिछले दो सालों में इंजिनिंग सर्विसेज में हाइड लगभग ना के बराबर आ रहे हैं गेट में फिर भी दो तिन कोशन आ जाएंगे हाइड लोजी पिछले क से दो सालों में इंजिनिंग इंजिनिंग सर्विसिज्ट के प्रिलिम्समें में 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 मां हosit में में 25 ना है छाय में लगभग ना या कि बराबर की इसके बात सिवेल इंजिनिंग मैं मां सब्यूं एंवरूं औरमेंटल नेन recycling अगेन आपके पास लगभाग फार्भवां 13-14 मार्क्स के आपके पास आता है और आजकल तो खेल बहुत सारे बहुत सारे मेंवें से बहुत सारे लिएस बहुत सारे मेंट से बहुत आय। स्टिल अगर मैं आपको सबसे इंपोर्टेंट टॉपिक बताऊं तो ओवर्फ्लो रेट वाला ठीक है एक्टिवेटिटिट्स प्रोसेस कार्ब्रेंट हाड़नेस नान कार्मेट हाड़नेस पे न्युमेरिकल वह जो बी ओडी में एकी पावर माइनस के टी वाला रहता है वह से मैक्साइम कोशोन आते वाटर कालिटी पैरमिटर करें फियंट इसके बाद ट्रांसपोर्टिंजरिंग की तो आगर मैं देखो क्या हुआ है ना सिरे इंसे इंचिन्ग में कुछ साल पहले रेलवे ए ने से बढ़िकामे आप कि पोऊड़क्स और。。 कोई सब्जेक्ट एड होगा तो एक बहुत बहुत लॉजिकल है एक बात बहुत लाजमी है कि सब्जेट्स के वेटेज या माक्स धीर धीरे करके थोड़ा सा कम हो जाएगा क्योंकि नम्बर अशेट बढ़ गए रेलवे बढ़ गया बिल्डिंग मेटेल बढ़ गया एरपोर सब्सक्राइब बढ़ गया है पहले तीन चार पांच माक्स का रहा है सब्सक्राइब मान के चलो कि रेलवे एरपोर्ट से कुछ कोशन नहीं आएगा हाईवे से ही कोशन आने वाला है और हाईवे में अगर मैं बात करूं तो पेमेंट से नहीं आपके पास ज्यादा कोशन ज्युमेंट्रिक क्याइगा गया सोना चाहिए झालेग से प्यूले में भी पूसक्ता है और तो मैं कौन होता हूं कुछ कहने वाला है इंपॉरिंट्टяти एस तीन टॉपिक गाप के पास लिए रहा है परिटिऊंट्पामर्थ सब्सक्राइब नेकिन एक चांज कम है चैन्स फटो ग्रामेटरी से कोशन हाता है लेकिन स्टिल कर्स धियोरी औफ एरर यह सब टॉपिक एस यहांसे 10% कोशन आएगा तो नब्वे पर्सन कोशन यहीं प्राइगा और एरिया वॉल्यूम वाला चैप्टर एट इस अनली फॉर इंजरिंग सर्विसेज तो यह आपके पास जियोमेटिक्स का हो गया ठीक है अब जो मैंने आपको बताया उसका पहली बता जाता है कि सब बता रहा हूं मैं आपको कि आमको बाउंडरी में रहके पढ़ना है यह मैंने लिया था प्लीज को देख लेना ठीक है किसी नहीं देखा हो तो इस रोकी जो त्यारी करने और इस रोकी त्यारी उनको बिलकुल नहीं करनी है जो अभी दो मैंने पहले पढ़ने बैठें जो अच्छे से 2023 दिये थे गे पहले पूरा पढ़ लो फिर एक्जान देना जो भी रास्ते में आए यह कुछ सेशन से जो मेरे अभी आने वाले आप यह सेशन मैंने अभी अप्लोड हो गया आज आप देख लेना के कुछ अप्रॉक्सिमेशन ठीक है स्कॉलरशिप टेस्ट आपके पास है 14 में को आप सक आता हूं कि रुख जा भाई ठीक है तो जो सिले बस था मैं इसको चैप्टर वाइस आपको बताओ ना तो यह आपके बास्टेंथ और मैट्रियल के लिए सों के लिए त्योरियों फेलियर सिर्फ इंजरिंग सर्विसेज में ठीक है बाकिस आपके सब्सक्राइब से ट्रां इस लेड़े मिनरल और स्वाइट लास्टाइम चेंज हुआ था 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 तो आई टी नोटिफिक्शन निकाली तो जब इसके लिए उसकी यह उनली एसी है बाकि सारे टॉपिक्स आपके पास गेट में भी है और स्वाइल में एक मात्र ऐसा सब्जेक्ट है जहां पर एक टॉपिक है डी फांडेशन में लेटरल कैपेस्टी आफ़ लेटल कैपेस्टी आफ पाइल जो ऑनली गेट में ठीक है एक ऐसा भी टॉपिक है यहां के इंपोर्टरण टॉपिक्स और इजन प्रॉपर्टी इस के बाद इंजिन सर्विस के लिए बहुत सिर्फ एक या दो माक्स का आएगा और वहां से सिमेंट के आने के चांस मैक्सिमें टिमबर इस ओनली नियसी ब्रिक्स इस तरीके से भी लिखी हैं कि आप इसके पर्ट इप्यम है यहां तो पर्टी आएगा लेकिन हाँ अब इंजिनिंग सर्विसिस में भी आ सकता है इंजिनिंग सर्विसिस में घेट में पर्ट और सीप्यम आने के चांस है यह वहां से कोशन आने सर्विंग में सिर्फ एसी में है एरिया वॉल्यूम सिर्फ एसी में बाकि सबसे आएगा लेकिन फिर भी कंपास से ट्रैवर से और लेवलिंग से मैक्सिम कोशन आएंगे भाई ठीक है वीडियो को लाइक और शेर करते रहें सबके सब इसके बाद रेलवे अल्टो इतना इ नहीं है जितना कानेमेटिक से बांडरी लियर गेट में उतना इंपोर्टेंट निया ड्राइग लिफ्ट कॉंसेट टर्बूलंट भी गेट के लिए पर्टिकलर इंपोर्टेंट नहीं है और यह आपके पास मशीन है जो ऑल्दो कोशन हो सकता है एक भी ना है प्रदीप उ पहुत पिछले सालों से कोश्चन नहीं आया है और ट्राफिक से आपके पास ग्रीन शील्ड वाला वी एफ इंटू के लिए फॉर वाला चीज या वैब्स्टर मेंट से निमेरिकल आपके पास आ सकता है यह रोट्टरी से हाइवे में यहां से इतना इंपोर्टेंट नहीं है यह इंपोर्टेंट नहीं है इन तीन टॉपिक से मैक्सम कोशन आने के चांस है और जो फाउंडेशन है यह सारी चीज़े सिर्फ आपके पास इंजिनिंग सर्विसिस में आएंगी वाटर टैंक आपके पास है यहां पर आपको अनक्राइक सेक्शन मनाना होता है इंजिन चीज़ेर कि सब्सक्राइब आपके इंजिनिक सर्विसिस में एंगानिक्स में एसा इसा जरूरी नहीं कि कि स्ट्रक्चर में मैं जाऊं मोवंंेंट // नाने के शर्ज dell injury ड़िथ रलीशनọn warfare ट्रैंट्ट ल Даudan हो дäreट हुआ मैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों सेशन आपको पसंद आया नहीं हो स्टिल कोई डाउट है तो प्लीज लेट मी नो ओन दा कमेंट सेक्शन मैं आपका रिप्लाइव वहां पर करूंगा रात को जब भी मैं सोता हूं से पहले अपने यू रिसेंट वीडियो इसके देखते रहता हूं किसी को कोई भी डाउट होता है तो वहां पर मैं रिप्लाइ को और वाक्शाप में लेने वाला हूं फ्री वाक्शाप इसको रजिस्टर कर दिजेगा टूस्डे को सेवन थर्टी पीम पर ठीक है टेलीग्राम से विल वाया भी आप मेरे को जॉइन भी कर सकते हैं ओके तो थैंक यू थैंक यू एवरीवन टेक्यार सी यू सून गुड करनका अर्टी बेफ़े हमसितील लेफ़े हमसित रिएक डिए रेक्यार सी ओंसे को से भao reverर ही एक का बज़र हमक्रांरा लेफेश। कर दो